नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सामान्य अध्ययन यानी कि जीके GS से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 की सीरीज का थर्ड पार्ट लेकर आए हैं और इस वीडियो में हमने वही क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं और बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं और क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में हल करेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ की नवीनतम सरकारी भाषा कौन सी है? तो दोस्तों जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में लाया हूं, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो अपना आंसर भी लगा सकते हैं कमेंट बॉक्स में। देखिए यूएनओ की नवीनतम दो भाषाएं हैं, अरबी और स्पेनी, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा और उपर्युक्त दोनों। देखिए मैं आपको पूरी डिटेल बता देता हूँ। जब यूएनओ की स्थापना हुई थी उस समय जो है यूएनओ की चार राजभाषाएं थीं। कितनी राजभाषाएं थीं? चार राजभाषाएं थीं, लेकिन 1973 में, ठीक है, 1973 में अरबी और स्पेनी को यूएनओ की सरकारी भाषा बना दिया गया, ठीक है। तो इस प्रकार से जो यूएनओ है इसकी राजभाषाएं कितनी हो गई हैं? टोटल छः राजभाषाएं हो गई हैं। कौन कौन सी राजभाषाएं हैं यूएनओ की? तो इंग्लिश है, फ्रेंच है, चीनी है, रूसी है, अरबी है और स्पेनी है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जाता है कि यूएनओ की कार्यकारी भाषाएं कौन सी हैं? यूएनओ की दो कार्यकारी भाषाएं हैं, ठीक है। दो कार्यकारी यानी कि इसका जो ऑफिशियल वर्क होता है दो भाषाओं में होता है, अंग्रेजी और फ्रेंच में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन में पूछा जाता है यूएनओ की दो कार्यकारी भाषाएं हैं जिसमें सारा ऑफिशियल कार्य होता है अंग्रेजी और फ्रेंच, इन दो भाषाओं में यूएनओ का सारा सरकारी काम होता है। अब यहाँ पर बात हुई है यूएनओ की, तो यूएनओ की स्थापना कब हुई थी? 1945 में, 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। इसलिए हम हर साल 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन दिवस के रूप में मनाते हैं। और यूएनओ का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में यूएनओ का हेडक्वार्टर है। इसका फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, हिंदी में इसको बोलते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ। इतने फैक्ट हैं आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है और मेरी कोशिश यही रहती है एक क्वेश्चन से आपको अधिक से अधिक फैक्ट बताएं। हमारे वीडियो में क्वेश्चन तो होते हैं 25, लेकिन फैक्ट जो हैं वो 100 से अधिक होते हैं। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, संसद की लोक लेखा समिति का चेयरमैन यानी कि अध्यक्ष कौन होता है? तो जो संसद की लोक लेखा समिति है इसका अध्यक्ष होता है विपक्ष का नेता, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन से हो जाएगा। और लोक लेखा समिति का जो चेयरमैन होता है इसकी नियुक्ति कौन करता है? तो इसकी नियुक्ति करता है लोकसभा अध्यक्ष। जो लोक लेखा समिति है इसको हम पीएसी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? पीएसी भी बोलते हैं, यानी कि पब्लिक अकाउंट कमेटी भी इसको बोलते हैं, ठीक है। और देखिए जो लोक लेखा समिति है इसमें टोटल 22 सदस्य होते हैं। इसमें जो 15 सदस्य हैं ये लोकसभा से होते हैं और जो 7 सदस्य हैं ये राज्यसभा से वो होते हैं। और ये जो समिति है भारत के नियंत्रक एवं लेखा परीक्षक, जो भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होता है इसको हम कैग भी बोलते हैं। कैग के द्वारा दिए गए लेखा संबंधी प्रतिवेदनों की जांच करती है लोक लेखा समिति। आप इसको याद रखेंगे। दोस्तों मेरे द्वारा बताए गए वीडियो बनाए गए वीडियो यदि आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने स्टडी व्हाट्सएप ग्रुप में इसको शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो का अपडेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और दोस्तों इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो हम लगातार बनाते रहते हैं, तो हमारी प्लेलिस्ट को विजिट करके आप हमारे पुराने वीडियो भी देख सकते हैं। नंबर थर्ड क्वेश्चन है, सुएज नहर भूमध्य सागर को अन्य किस सागर से जोड़ती है? तो जो सुएज नहर है ये भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। ठीक है, सुएज नहर जो है भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। ए ऑप्शन से हो जाएगा। सुएज नहर जो है मिस्र में स्थित है। इसकी टोटल लंबाई कितनी है? तो इसकी टोटल लंबाई है एक सौ तिरानवे किलोमीटर और ये जो है भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। ठीक है, तो इसको इस प्रकार से हम याद रख सकते हैं, सुएज की भूल। यदि हम ऐसा लिखेंगे सुएज की भूल, ठीक है, तो इस प्रकार से हम याद रख सकते हैं कि सुएज जो है, सुएज नहर ये भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है। नेक्स्ट नंबर चार क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद गांधी जी का भारत में पहला सफल सत्याग्रह कौन सा था? तो दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद गांधी जी का भारत में सफल सत्याग्रह था चंपारण सत्याग्रह। सी ऑप्शन से हो जाएगा। ये सत्याग्रह जो है 19 अप्रैल कब शुरू हुआ था? ये सत्याग्रह 19 अप्रैल 1917 में किया गया था। इस सत्याग्रह का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो नील की खेती करने वाले किसानों को न्याय दिलाना जो है चंपारण सत्याग्रह का उद्देश्य था। ठीक है, और देखिए महात्मा गांधी जो है दक्षिण अफ्रीका से कब लौटे थे? तो ये लौटे थे 9 जनवरी को। ठीक है, 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से लौटे थे और 9 जनवरी को हम हर साल प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाते हैं। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माई कंट्री माई लाइफ किस नेता की जीवनी यानी कि ऑटोबायोग्राफी है? तो माई कंट्री माई लाइफ जो है ये लाल कृष्ण आडवाणी की ऑटोबायोग्राफी है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, इस पुस्तक का विमोचन किसने किया था? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने इस पुस्तक का विमोचन किया था 2008 में। कब किया था? 2008 में इस पुस्तक का विमोचन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर छः क्वेश्चन है, नेपोलियन बोनापार्ट ने किस अंग्रेज नौसेना अधिकारी के समक्ष वाटरलू में समर्पण कर दिया था? तो देखिए जो नेपोलियन बोनापार्ट है, ठीक है, इसने जो है वाटरलू के युद्ध में आर्थर वेलेजली के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था। बी ऑप्शन सी हो जाएगा। वाटरलू का युद्ध कब हुआ था, ये क्वेश्चन यदि पूछा जाए तो जो वाटरलू का युद्ध है ये 1815 में लड़ा गया था। ठीक है, और ये युद्ध जो है नेपोलियन बोनापार्ट का अंतिम युद्ध था और इस युद्ध में जो है आर्थर वेलेजली के सामने नेपोलियन बोनापार्ट ने आत्मसमर्पण कर दिया था। नेपोलियन को बंदी बनाकर सेंट हेलेना द्वीप भेज दिया गया था। ठीक है, और ये युद्ध हुआ था 1815 में, फिर इसको बंदी बनाकर सेंट हेलेना द्वीप पर भेज दिया गया था और 1821 में नेपोलियन बोनापार्ट की यहीं पर मृत्यु हो गई थी। नंबर सात क्वेश्चन, निम्न में से कौन से मंदिर को यूरोपियों ने ब्लैक पैगोडा कहा है? तो यूरोपियों ने ब्लैक पैगोडा कहा है? कोणार्क सूर्य मंदिर को, ठीक है, सी ऑप्शन से हो जाएगा। और कोणार्क सूर्य मंदिर उड़ीसा में स्थित है, ठीक है, ये मंदिर जो है उड़ीसा के कोणार्क नामक कस्बे में स्थित है। देखिए इसके संबंध में हमें दो डेटें याद रखना है। एक तो हमें याद रखना है कि 1278 में इसका निर्माण किसने करवाया था, तो नरसिंहदेव प्रथम ने, ठीक है, नरसिंहदेव प्रथम ने जो है इसका निर्माण करवाया था 1278 ईस्वी में, ठीक है। और जो सूर्य मंदिर है ये उन्नीस सौ चौरासी में, कब? उन्नीस सौ चौरासी में इसको यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। तो ये दो क्वेश्चन भी बनते हैं कोणार्क मंदिर से, ठीक है, और ये उड़ीसा में स्थित है। नंबर आठ क्वेश्चन है, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब पारित हुआ था? तो न्यूनतम मजदूरी अधिनियम जो है 15 मार्च 1948 को पारित हुआ था। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ये जो अधिनियम है कुशल और अकुशल दोनों प्रकार के मजदूरों की मजदूरी का निर्धारण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर नौ क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्षा कौन थी? तो देखिए जो राष्ट्रीय महिला आयोग है इसकी पहली अध्यक्षा थी जयंती पटनायक। डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए जो राष्ट्रीय महिला आयोग है इसको बोलते हैं नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, ठीक है, और ये जो है एक संवैधानिक निकाय है जो महिलाओं के हितों की रक्षा करता है और उनके लिए कानूनी सुरक्षा भी प्रदान करता है। जो राष्ट्रीय महिला आयोग यानी कि नेशनल कमीशन फॉर वुमेन है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी जनवरी उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, प्रथम अध्यक्ष बनाई गई थी जयंती पटनायक। नंबर दस क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस 16 अगस्त 1946 को किसके द्वारा मनाया गया था? तो देखिए प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया गया था 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग के द्वारा। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इसको बोलते हैं प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस, डायरेक्ट एक्शन डे, इसको क्या बोलते हैं? डायरेक्ट एक्शन डे भी बोलते हैं, ठीक है, और इसी को भारतीय ब्लैक डे भी कहते हैं। मुस्लिम लीग के द्वारा मनाया गया था 16 अगस्त 1946 को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर 11 क्वेश्चन है, गन्ना उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो देखिए गन्ना के उत्पादन में भारत का जो है पूरे संसार में दूसरा स्थान है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो पहले स्थान पर कौन है? देखिए पहला स्थान है ब्राज़ील का, ठीक है। यदि पूछा जाए कि भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जो कि गन्ने उत्पादन में शीर्ष है, तो भारत का जो उत्तर प्रदेश राज्य है ये गन्ना उत्पादन में शीर्ष है पूरे भारत में, ठीक है। और देखिए उत्तर प्रदेश में देश के कुल गन्ना उत्पादन का थर्टी नाइन परसेंट उत्पादन होता है, ठीक है। गन्ना का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है उत्तर प्रदेश में, कुल उत्पादन का उनतालीस परसेंट होता है। नंबर बारह क्वेश्चन है, इंडियन विंस फ्रीडम नामक प्रसिद्ध पुस्तक किसने लिखी? तो देखिए इंडिया विंस फ्रीडम नामक पुस्तक जो है ये लिखी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये जो पुस्तक है इंडिया विंस फ्रीडम, ये जो है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की ऑटोबायोग्राफी यानी कि आत्मकथा है, और ऑटोबायोग्राफी को बंदा खुद ही लिखता है, ठीक है। जो कलाम साहब थे एक स्वतंत्रता सेनानी थे। कलाम साहब कौन थे? एक स्वतंत्रता सेनानी थे और आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे, ठीक है। देखिए राष्ट्रीय शिक्षा दिवस एक क्वेश्चन पूछा जाता है, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय शिक्षा दिवस ये मनाया जाता है 11 नवंबर को। इन्हीं के जन्म दिवस पर ये 11 नवंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, नेशनल एजुकेशन डे, ठीक है। और नेशनल एजुकेशन यानी कि नेशनल एजुकेशन डे यानी कि राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की शुरुआत कब से हुई थी? तो इसकी शुरुआत हुई थी 2008 से, आप इसको याद रखेंगे। एक और क्वेश्चन बनता है यहाँ से कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने एक स्थापना की थी। इन्होंने स्थापना की थी यूजीसी की, यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की इन्होंने स्थापना की थी उन्नीस सौ तिरपन में। कब की थी? उन्नीस सौ तिरपन में इन्होंने यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यानी कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर तेरह क्वेश्चन है, प्रजातंत्र का रक्षक किसे कहा जाता है? तो देखिए प्रजातंत्र का रक्षक कहा जाता है नेपोलियन बोनापार्ट को, ठीक है। किसको कहा जाता है? नेपोलियन बोनापार्ट को प्रजातंत्र का रक्षक कहा जाता है। ये जो है फ्रांस का एक शक्तिशाली राजनेता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मत्स्य महाजनपद की राजधानी विराटनगर किस क्षेत्र में थी? देखिए तो जो मत्स्य महाजनपद थी इसकी राजधानी क्या थी? विराटनगर थी, ठीक है। और ये जो है जयपुर क्षेत्र में थी। मैं आपको बता देता हूँ मत्स्य महाजनपद की स्थापना किसने की थी? विराट ने की थी। इसकी राजधानी बनाई गई थी विराटनगर, जो कि वर्तमान में राजस्थान के जयपुर में स्थित है, ठीक है। और यहाँ पर जो है तेरह वर्ष पांडवों ने वनवास काटा था, ठीक है। पांडवों ने मत्स्य महाजनपद में जो है तेरह वर्ष वनवास काटा था। और आपको बता दूं कि प्राचीन भारत में कितनी महाजनपद थी? तो प्राचीन भारत में सोलह महाजनपद थी, उनमें से एक थी मत्स्य महाजनपद जिसकी राजधानी थी विराटनगर। और पंद्रह क्वेश्चन है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह का न्याय क्षेत्र किस न्यायालय की देखरेख में आता है? तो देखिए जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है इसका जो न्याय क्षेत्र है ये आता है पोर्ट ब्लेयर में, और कलकत्ता हाईकोर्ट की यहाँ पर सर्किट बेंच काम करती है। देखिए मैं आपको समझा देता हूँ, जो अंडमान निकोबार है इसका कोई भी हाई कोर्ट नहीं है, ठीक है। इसका जो न्याय क्षेत्र का काम है वो कलकत्ता हाई कोर्ट की एक खंडपीठ है वो करती है। कहाँ पर करती है? पोर्ट ब्लेयर में करती है, आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त वंश का कौन सा राजा वीणा बजाता था? तो देखिए गुप्त वंश का एक राजा था समुद्रगुप्त, ये बहुत ही श्रेष्ठ वीणा वादक था। इसने कविराज की उपाधि भी धारण की थी, ठीक है। कविराज की इसने उपाधि भी धारण की थी और इसी को जो है भारत का नेपोलियन कहा जाता है, आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर सत्रह क्वेश्चन है, रविन्द्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि किस वर्ष दी गई थी? देखिए रविन्द्रनाथ टैगोर को जो है ब्रिटिश सरकार ने 1915 ईस्वी में नाइटहुड की उपाधि दी थी। कब दी थी? 1915 में ब्रिटिश सरकार ने इनको नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया था, लेकिन जो है इन्होंने तेरह अप्रैल 1919 को, कब? तेरह अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना से दुखी होकर नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी, ठीक है। देखिए जो नाइटहुड की उपाधि है उस समय जिसके पास नाइटहुड की उपाधि होती थी उसके नाम के साथ सर लगाया जाता था, जैसे इनको बोलते हैं सर नंबर सर रविन्द्रनाथ टैगोर, ठीक है, इनको बोलते हैं। तो नाइटहुड की उपाधि जिस, जिसके पास होती थी उसके नाम के साथ सर लगाया जाता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेरिस इंडियन सोसाइटी की स्थापना निम्न में से किसके द्वारा की गई थी? तो देखिए पेरिस इंडियन सोसाइटी की स्थापना की थी मैडम भीकाजी कामा ने, ठीक है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। पेरिस इंडियन सोसाइटी जो है एक राष्ट्रवादी क्रांतिकारी संगठन था, इसकी स्थापना मैडम भीकाजी कामा ने की थी और कब की थी? 1905 में इसकी स्थापना की थी फ्रांस के पेरिस में, ठीक है। और देखिए यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भारतीय झंडे का डिज़ाइन किसने तैयार किया था? तो भारतीय झंडे का डिज़ाइन तैयार किया था मैडम भीकाजी कामा ने। एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में, किस महिला ने भारतीय तिरंगा सबसे पहले फहराया था? तो वो फहराया था मैडम भीकाजी कामा ने। और कब फहराया था? 1907 में फहराया था फ्रांस में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 26 नवंबर को विश्व भर में प्रतिवर्ष कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो देखिए 26 नवंबर की बात हुई है तो 26 नवंबर को पूरे संसार में मनाया जाता है विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस। ए ऑप्शन सही हो जाएगा, लेकिन आपको याद रखना है कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है 5 जून को, दोनों कंफ्यूज करते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है 5 जून को और विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस मनाया जाता है 26 नवंबर को, तो दोनों आप याद रखेंगे। नंबर 20 क्वेश्चन है, भारत में विश्व की कुल मैंग्रोव वनस्पति का कितना हिस्सा पाया जाता है? ये क्वेश्चन जो है प्रीवियस रेलवे एग्जाम में पूछा गया था। तो भारत में कुल मैंग्रोव वनस्पति का 3% हिस्सा पाया जाता है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत में मैंग्रोव वन सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं? तो जो सुंदरवन डेल्टा है पश्चिम बंगाल में, यहाँ पर सबसे ज़्यादा मैंग्रोव वन पाए जाते हैं, आप इसको भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर 21 क्वेश्चन है, परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है, आपको बताना है। तो जो परमाणु बम का सिद्धांत है ये नाभिकीय विखंडन पर आधारित है, ठीक है, नाभिकीय विखंडन पर आधारित है परमाणु बम का सिद्धांत। और यदि हम बात करें कि परमाणु बम की खोज किसने की थी, तो परमाणु बम की खोज की थी ऑटो हन ने, इसको भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर 22 क्वेश्चन है, मलेरिया रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो मलेरिया रोग से शरीर का प्लीहा प्रभावित होता है। प्लीहा इसी को हम बोलते हैं स्प्लीन या तिल्ली, ठीक है, प्लीहा या फिर स्प्लीन या फिर तिल्ली इसी को बोलते हैं और ये मलेरिया रोग से प्रभावित होता है, ठीक है। आपको बता दें कि मलेरिया रोग जो है मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से होता है और इसका वाहक जो है पूछा जाता है कि मलेरिया रोग में वाहक का काम कौन करता है, तो प्लाज्मोडियम परजीवी जो है इसमें वाहक का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर 23 क्वेश्चन है, वह एकमात्र पक्षी कौन सा है जो पीछे की ओर उड़ सकता है? पूछा जाता है क्वेश्चन। तो देखिए वो पक्षी है गुंजन पक्षी, ठीक है, गुंजन पक्षी, इसको हम बोलते हैं हमिंग बर्ड, ठीक है, इसको बोलते हैं हमिंग बर्ड। और ये जो पक्षी है ये आगे पीछे दोनों तरफ उड़ सकता है, इसको हमिंग बर्ड भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर 24 क्वेश्चन है, संसद को संविधान संशोधन करने का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है? तो संसद के पास संविधान में संशोधन करने का अधिकार है, ठीक है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद 368 के अंतर्गत इसको जो है संविधान में संशोधन करने का अधिकार है। और संविधान में संशोधन करने की जो प्रक्रिया है ये दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है, तो आप इसको भी याद रखेंगे।
नंबर 25 क्वेश्चन है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन का अभिपालन करने वाला पहला राज्य कौन है? तो देखिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन का अभिपालन करने वाला पहला राज्य मध्य प्रदेश, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन है ये पंचायती राज प्रणाली से संबंधित है और ये संविधान संशोधन जो है 24 अप्रैल, कब से? 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से संपूर्ण भारत में लागू हो गया था, तो आप इसको भी याद रखेंगे। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु निम्न में से कौन सा है? यदि आप चाहें तो राष्ट्रीय विरासत पशु के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें और अपने स्टडी रिलेटेड जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हों सभी में इस वीडियो को शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो का अपडेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 Gk GS के हमारे क्वेश्चन की सीरीज चल रही है, इसका ये तीसरा पार्ट था। पुराने पार्ट देखने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिलेगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, तो आप कहीं से भी प्लेलिस्ट को वॉच कर सकते हैं या फिर अभी आपको स्क्रीन पर तीन इंपॉर्टेंट वीडियो दिख रहे होंगे, इनको देख लें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।